Hello दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान पटवार भर्ती परीक्षा 2020 के सिलेबस के अकॉर्डिंग दोस्तों राजस्थान ज्योग्राफी की क्लासें स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपनी तीन क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें चौथे नंबर की क्लास है और आज अपन इसमें राजस्थान की ऐतिहासिक स्थलाकृति हैं, उनके नाम क्या-क्या हैं, उनके बारे में दोस्तों आज अपन चर्चा करेंगे। जैसे कि शेखावाटी, मारवाड़ है, इन सभी के अध्ययन करेंगे दोस्तों। तो Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो दोस्तों देखो, अपन ने सबसे पहले भूगोल क्या है, भूगोल के बारे में पढ़ लिया था। उसके बाद में दोस्तों हम अपन ने जो इसकी उत्पत्ति हुई थी, उत्पत्ति के बारे में पढ़ा। उसके बाद में राजस्थान में अक्षांश देशांतर पढ़ा, उसकी सीमा पढ़ी, ठीक है। पाकिस्तान से लगने वाले जो ज़िले हैं, कल अपन ने उनकी बात की थी, ठीक है। दोस्तों आज जो अपन पढ़ने जा रहे हैं वो जो है, देखो, राजस्थान के ऐतिहासिक स्थानों एवं भौगोलिक स्थलाकृतियों की वर्तमान स्थिति के बारे में आज अपन पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों देखना, मैं आपको नाम बता रहा हूँ। तो देखो इसमें वागड़ नाम आ रहा है, एक है वागड़ और एक है बागड़, ठीक है। एक है वागड़ और एक है बागड़। क्या फ़र्क है इसमें? सिर्फ व और ब का फ़र्क है, ठीक है। देखो वागड़ किसे कहते हैं? वागड़ कहते हैं राजस्थान का दक्षिणी भाग जिसमें बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ शामिल हैं और यहाँ पर वागड़ी भाषा है वो बोली जाती है। तो दोस्तों आप सभी को पता चल गया होगा कि वागड़ है वो राजस्थान में किसे कहते हैं। तो दोस्तों वह राजस्थान का वह दक्षिणी भाग जिसमें बांसवाड़ा, डूंगरपुर और प्रतापगढ़ आता है, उस क्षेत्र को वागड़ कहते हैं और वहाँ पर वागड़ी भाषा बोली जाती है। उसके बाद में दोस्तों दूसरा देखो इसमें बागड़। बागड़ में क्या है? तो देखो बागड़ है ये अरावली का पश्चिमी भाग जिसका विस्तार पाली, नागौर, सीकर, झुंझुनू। अरावली का पश्चिमी भाग जिसका विस्तार पाली, नागौर, सीकर, झुंझुनू, ये जो क्षेत्र है ये दोस्तों बागड़ कहलाता है, ठीक है। बागड़ है वो कौन सा क्षेत्र है? तो पाली, नागौर, सीकर, झुंझुनू वाला क्षेत्र है, ये बागड़ कहलाता है। समझ में आ गया होगा आपको। उसके बाद में दोस्तों दूसरा नंबर का पॉइंट देखो, वो है राठी। अब राठी किसको कहते हैं? तो दोस्तों आप सभी को पता है राठी है वो एक गाय की नस्ल भी पाई जाती है, ठीक है। गाय की नस्ल भी एक पाई जाती है राठी नाम की, ठीक है। तो देखो राठ राठी क्षेत्र है वो क्या है? तो देखो बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर का क्षेत्र है जहाँ वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती है, उसको कहते हैं दोस्तों राठी।
बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर का क्षेत्र जहां वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती है वो कहलाती है दोस्तों राठी। ठीक है, इस क्षेत्र में राठी नाम की गाय की नस्ल भी पाई जाती है। ठीक है, समझ में आ गया कि राठी क्या है? तो राठी एक गाय की नस्ल है और राठी बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर का एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर वर्षा है वो 25 सेंटीमीटर से कम होती है, तो वो राठी क्षेत्र कहलाता है। ठीक है, अब दूसरा इसके अंदर देखो राठ, ये तो है राठी, ये है राठ। कोष्टक में दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा अहिरवाट। ठीक है, अहिरवाट आपको दिख रहा होगा, तो ये है राठ और ये है राठी। राठी मैंने आपको बता दिया, राठ क्या है। देखो इसमें जैसलमेर, सॉरी, इसमें जयपुर की कोटपुतली तहसील और अलवर की बानसूर तहसील को इसमें शामिल किया जाता है। अहिरवाटी, ठीक है, यानी कि यादव होते हैं, ठीक है, यादव वाला क्षेत्र है ये वाला। तो दोस्तों राठ, राठ किसको कहते हैं? तो जयपुर की तो कोटपुतली तहसील है और अलवर की बानसूर तहसील, इनको इस राठ क्षेत्र के अंदर शामिल किया गया है। दोस्तों यह यादव वंश द्वारा शासित क्षेत्र है। ठीक है, यह यादव वंश द्वारा शासित क्षेत्र है। ठीक है, मेरे एक गुरुजी थे डॉक्टर प्रमोद यादव, वो भी दोस्तों यादव ही थे और वो भी कोटपुतली के साइड के ही थे। ठीक है, तीन नंबर का जो प्रश्न है मेरू। मेरू देखो अरावली को कहा जाता है। मेरू किसको कहा जाता है? अरावली को कहा जाता है मेरू, जो राजस्थान का प्राचीनतम भौतिक भाग है तथा गोंडवाना लैंड द्वारा निर्मित है। ठीक है, मेरू किसको कहते हैं? तो दोस्तों अरावली को कहते हैं। मेरू का मतलब जैसे मेरुदंड होती है यानी कि रीढ़ की हड्डी होती है, तो राजस्थान में जो रीढ़ की हड्डी है वो अरावली है। ठीक है, तो दोस्तों अरावली को कहा जाता है मेरू। ठीक है, और राजस्थान का प्राचीनतम भौतिक विभाग है और गोंडवाना लैंड द्वारा निर्मित है, याद रखना इस चीज़ को। एक है मेरू और दूसरा है मरु। मरु क्या है? तो दोस्तों मरु देखो राजस्थान के पश्चिमी भाग को मरु कहा जाता है, जिसका निर्माण तेठी सागर के स्थान पर हुआ है। जैसे मरु का अंतर, मरुस्थल, ठीक है। तो दोस्तों ये नाम है ये मरु। मरु तो है राजस्थान का पश्चिमी भाग जिसको अपन मरुस्थल के नाम से जानते हैं, और ये है दोस्तों ऊपर वाला वो है मेरू। मेरू का मतलब रीढ़ की हड्डी यानी कि अरावली, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को।
अब ये आ गया दोस्तों तोरावाटी, ये हमारा क्षेत्र आ गया है तोरावाटी। कांतली नदी का अपवाह क्षेत्र जिसका विस्तार सीकर एवं झुंझुनू में है। तोरावाटी यानी कि यहाँ पर तंवरों के बत्तीस गांव हैं, ठीक है। तंवर वंश का एक गढ़ है तोरावाटी और इसको तोरावाटी के नाम से जानते हैं, ठीक है। तोरावाटी है ये कांतली नदी का अपवाह क्षेत्र है जिसके विस्तार, जिसका विस्तार सीकर एवं झुंझुनू में है, ठीक है। यहाँ तंवर वंश द्वारा शासित प्रदेश है, ठीक है। यह जो क्षेत्र है ये तंवर वंश द्वारा शासित प्रदेश है, याद रखना दोस्तों। मेरे घर के आगे भी ठिकाना तोरावाटी लिखा हुआ है, ठीक है। देखो शेखावाटी, शेखावाटी की अगर अपन बात करें तो इसमें चूरू, सीकर, झुंझुनू जिले शामिल होते हैं शेखावाटी के अंदर, और यहाँ मुख्यतः शेखावतों का शासन रहा है, ठीक है। शेखावाटी जिसमें चूरू, झुंझुनू, सीकर जिले शामिल है और यहाँ मुख्यतः शेखावतों का शासन रहा है। नेक्स्ट है सिक्स नंबर प्रश्न में देखो, एक है बोराट, ठीक है, और एक है बोमट। एक है बोराट और एक है बोमट। बोराट तो दोस्तों उदयपुर की गोगुंदा पहाड़ी व राजसमंद की कुंभलगढ़ पहाड़ियों के बीच का पठार को कहते हैं दोस्तों। क्या? तो ये बोराट का पठार कहते हैं। आपने सुना होगा बोराट, बोराट का पठार है, ये कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों उदयपुर की गोगुंदा पहाड़ी और राजसमंद की कुंभलगढ़ पहाड़ी के बीच का जो पठार है वो बोराट का पठार कहलाता है और यह अरावली में स्थित है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों बोमट, आपने सुना होगा बोमट भील, ठीक है। तो देखो उदयपुर व डूंगरपुर के बीच पहाड़ी क्षेत्र को बोमट कहा जाता है, ठीक है। उदयपुर व डूंगरपुर के बीच के पहाड़ी क्षेत्र को भोमट कहा जाता है। भील जनजाति का मुख्यतः स्थान इसको कहते हैं, ठीक है। बोमट को दोस्तों यहाँ पे बोमट दोस्तों ये भील जनजाति का मुख्य स्थान कहलाता है, ठीक है। बोमट अब समझ में आ गया होगा बोराट और बोमट में। अब दोस्तों सात नंबर का देखो, इसमें एक है मत्स्य और एक है मत्स्य संघ। तो मत्स्य क्या है? मत्स्य देखो अलवर का दक्षिणी पश्चिमी भाग जिसे मत्स्य कहा जाता है, अलवर का दक्षिणी पश्चिमी भाग जिसे मत्स्य कहा जाता है, जिसकी राजधानी बैराठ विराट नगर थी, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको। जो मत्स्य है ये अलवर का दक्षिणी भाग है जिसे मत्स्य कहा जाता है और इसकी राजधानी बैराठ यानी कि विराट नगर थी। मत्स्य संघ के बारे में अगर अपन बात करें तो देखो राजस्थान के एकीकरण के प्रथम चरण को मत्स्य संघ कहा जाता है, जिसका गठन है वो 18 मार्च 1948 को हुआ था, जिसमें जिले शामिल हैं ए बी सी डी यानी कि अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली।
ये चार जिले हैं वो दोस्तों इसमें शामिल हैं। किसमें? तो दोस्तों मत्स्य संघ में। नेक्स्ट है आठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखो मारवाड़ और एक है मेवाड़, मारवाड़ और मेवाड़। तो मारवाड़ में देखो क्या क्या है, तो राजस्थान के पश्चिमी संभाग, राजस्थान के पश्चिम संभाग को मारवाड़ कहा जाता है। राजस्थान के पश्चिमी संभाग को मारवाड़ कहा जाता है, जहां मुख्यतः मारवाड़ी बोली बोली जाती है। ठीक है, जहां पर मुख्यतः मारवाड़ी बोली बोली जाती है, यानी कि जोधपुर का, जोधपुर के जो क्षेत्र है, जोधपुर के जो आसपास के क्षेत्र को दोस्तों मारवाड़ कहते हैं, जिसमें नागौर आता है, जैसलमेर आता है, ठीक है, बाड़मेर आता है, तो इसको मारवाड़ प्रदेश कहा जाता है और यहाँ पर मारवाड़ी बोली बोली जाती है। मेवाड़, मेवाड़ के बारे में दोस्तों आप सभी को पता होगा कि मुख्यतः उदयपुर, चित्तौड़गढ़ एवं आंशिक राजस्थान एवं सॉरी राजसमंद, ठीक है, दोबारा देखो मेवाड़ मुख्यतः उदयपुर, चित्तौड़गढ़ एवं आंशिक राजसमंद एवं भीलवाड़ा को मेवाड़ कहा जाता है। तो दोस्तों मेवाड़ है, मेवाड़ का जो क्षेत्र है वो उदयपुर, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा का जो क्षेत्र है उसको मेवाड़ कहा जाता है। ठीक है, और एक है मेरवाड़ा, मारवाड़, मेवाड़ और मेरवाड़ा। तो मेरवाड़ा है ये दोस्तों मुख्यतः अजमेर एवं राजसमंद को मेरवाड़ा कहा जाता है, जो मारवाड़ एवं मेवाड़ को जोड़ता है। मुख्यतः अजमेर एवं राजसमंद को मेरवाड़ा कहा जाता है, जो मारवाड़ एवं मेवाड़ को जोड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट है देखो मेवात और मेवल। मेवात है, मेवात किसको कहते हैं? तो मेवात अलवर भरतपुर जिले को कहा जाता है मेवात, जहां मेव जाति रहती है। ठीक है, जहां पर मेव जाति रहती है उस क्षेत्र को मेवात कहते हैं। और मेव जाति कहाँ रहती है? तो अलवर भरतपुर में। मेवल, मेवल दोस्तों डूंगरपुर एवं बांसवाड़ा के बीच के जो पहाड़ी क्षेत्र है उसको मेवल कहा जाता है। ब्रजनगर, ब्रजनगर है ये दोस्तों झालरा पाटन का प्राचीन नाम है ब्रजनगर। ठीक है, देखो इसमें जो अक्षर का ध्यान रखना, इस वाले ब्रज के अंदर क्या है नीचे, ठीक है, और उस वाले ब्रज के अंदर क्या है, तो ये देखो ये ब्रजनगर है। ठीक है, याद रखना ये ब्रजनगर है, ये झालरा पाटन का प्राचीन नाम है। और एक ये ब्रिजनगर है, ये दोस्तों भरतपुर का क्षेत्र जो यूपी से संलग्न है। ठीक है, तो ये ब्रजनगर है, याद रखना दोनों के दोनों को। उसके बाद में दोस्तों ग्यारह नंबर का है वो है योद्धे क्षेत्र। योद्धे क्षेत्र है वो किसको कहते हैं? तो राजस्थान के उत्तरी भाग को कहा जाता है योद्धे क्षेत्र, जिसमें गंगानगर एवं हनुमानगढ़ जिले शामिल हैं।
राजस्थान के उत्तरी भाग को कहा जाता है योद्धे क्षेत्र, जिसमें गंगानगर एवं हनुमानगढ़ जिले शामिल हैं। उसके बाद में दोस्तों बारह नंबर पे आता है थली। थली है ये किसको कहते हैं? तो आप सभी को पता है कि मरुस्थल का ऊंचा उठा उठा हुआ भाग, मरुस्थल का ऊंचा उठा हुआ भाग जिसका विस्तार बीकानेर व चूरू में है। मरुस्थल का ऊंचा उठा हुआ भाग जिसका विस्तार बीकानेर व चूरू में है दोस्तों, उस भाग को थली कहते हैं। और इस क्षेत्र में कोई नदी नहीं बहती है। इस क्षेत्र में कोई नदी नहीं बहती है। एक है थली, थली मैंने आपको बता दिया, बीकानेर और चूरू के क्षेत्र को कहते हैं। एक है तल्ली। तल्ली क्या है? तो दोस्तों बालू का स्तूप के बीच का नीचा भाग तल्ली कहलाता है। बालू का स्तूप है, मरुस्थल में पाए जाते हैं, तो इस बालू का स्तूप के बीच का जो नीचा भाग है उसको तल्ली कहते हैं, जिसमें पलाया झीलों का निर्माण होता है। ठीक है, जिसमें पलाया झीलों का निर्माण होता है। अब दोस्तों आगे चलते हैं तेरह नंबर का, उसमें देखो जांगल प्रदेश। जांगल प्रदेश किसको कहते हैं? तो आप सभी को पता है कि जांगल प्रदेश मुख्यतः बीकानेर एवं जोधपुर का जो उत्तरी भाग है, जहां कंटीली वनस्पति पाई जाती है, उसको कहा जाता है दोस्तों जांगल प्रदेश। और इस क्षेत्र की राजधानी है वो अहिछत्रपुर थी। जांगल प्रदेश की राजधानी कौन सी थी? अहिछत्रपुर नागौर। ठीक है, तो अब उसके बाद में देखो चौदह नंबर का अहिछत्रपुर। तो दोस्तों यह नागौर का प्राचीन नाम है और यह जांगल प्रदेश की राजधानी है। क्या? अहिछत्रपुर। उसके बाद में देखो सपादलक्ष, पंद्रह नंबर का सपादलक्ष। सपादलक्ष है ये अजमेर क्षेत्र को कहा जाता है सपादलक्ष, जहां चौहान वंश का शासन था। ठीक है, सांभर के आसपास का क्षेत्र। उसके बाद में ढूंढान प्रदेश, तो आप सभी को पता है ढूंढ नदी के क्षेत्र को ढूंढान कहा जाता है। ढूंढ नदी के क्षेत्र को ढूंढान कहा जाता है। इसमें शामिल जिले जयपुर, दौसा, टोंक हैं। इसमें शामिल जिले हैं वो जयपुर, दौसा और टोंक। ठीक है, उसके बाद में देखो दोस्तों कुरु। कुरु अलवर के उत्तरी भाग को कुरु कहा जाता है, जिसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ, ठीक है, यानी कि वर्तमान दिल्ली थी। कुरु किसको कहा जाता है? तो दोस्तों कुरु प्रदेश आपने नाम सुना होगा। तो कुरु है ये अलवर के उत्तरी भाग को कहा जाता है, जिसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ यानी कि वर्तमान दिल्ली थी। अठारह नंबर का आता है दोस्तों इसमें सूरसेन। सूरसेन जनपद का आपने नाम सुना ही होगा। ठीक है, तो राजस्थान के पूर्वी भाग को दोस्तों सूरसेन कहा जाता था। राजस्थान के पूर्वी भाग को सूरसेन कहा जाता था, जिसका विस्तार वर्तमान में भरतपुर, करौली, धौलपुर में है। ठीक है, और इसकी राजधानी मथुरा थी। तो सूरसेन जनपद की जो राजधानी थी वो कौन सी थी? तो मथुरा थी दोस्तों। ठीक है, अब देखो मत्स्य संघ के अंदर कौन से आते थे? तो ए बी सी डी, ये मत्स्य संघ के अंदर आते थे, ठीक है, यानी कि अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर। सूरसेन जनपद की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों इसमें अलवर हटा दो, ठीक है, और सारे के सारे यानी कि भरतपुर, करौली, धौलपुर ये दोस्तों सूरसेन में आते हैं, ठीक है। और डांग क्षेत्र के अंदर कौन कौन से आते हैं तो देखो करौली, धौलपुर और सवाई माधोपुर ये डांग क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। याद रखना इन तीनों को अलग अलग हैं, ठीक है। उसके बाद में मैं आपको बता रहा हूँ कि डांग क्षेत्र, डांग क्षेत्र चंपल चंबल नदी के बीहड़ क्षेत्र को डांग क्षेत्र कहा जाता है। इसमें शामिल जिले हैं करौली, धौलपुर एवं सवाई माधोपुर, ठीक है। इसमें शामिल जिले कौन कौन से हैं तो इसमें करौली, धौलपुर एवं सवाई माधोपुर इसमें शामिल है। उसके बाद में दोस्तों देखो इसमें है बीस नंबर का, देखो इसमें हयादय। हयादय है वो किसको कहा जाता है तो हयादय देखो कोटा एवं बूंदी को कहा जाता है हयादय, जहां मुख्यतः चौहानों का शासन था उस क्षेत्र को कहा जाता है हयादय। उसके बाद में दोस्तों सीवी प्रदेश, सीवी प्रदेश है, इसका विस्तार उदयपुर एवं चित्तौड़गढ़ में है, जहां मुख्यतः सीवी जाति का निवास होता है, ठीक है। तो दोस्तों सीवी प्रदेश है ये उदयपुर और चित्तौड़गढ़ में है, जहां मुख्यतः सीवी जाति निवास करती है। और इसकी राजधानी है वो माध्यमिका, जो वर्तमान नगरी चित्तौड़गढ़ में है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट है चंद्रावती। तो दोस्तों चंद्रावती है ये सिरोही का जो प्राचीन नाम है और चंद्रावती सभ्यता से भूकंप रोधी इमारतें मिली है। ये चंद्रावती क्षेत्र है ये दोस्तों आबू रोड से जब अपन पालनपुर की तरफ चलते हैं तो मात्र और मात्र करीबन 10 किलोमीटर के बाद में दोस्तों ये चंद्रावती आती है, ठीक है। आबू रोड से 10 किलोमीटर आगे चंद्रावती आती है और यहाँ पर चंद्रावती सभ्यता का उद्भव भी हुआ है। इसमें भूकंप रोधी इमारतें भी मिली है। तेईस नंबर का है जबालीपुर। जबालीपुर है ये दोस्तों जालोर का प्राचीन नाम है। क्या? जबालीपुर जालोर का प्राचीन नाम है, जो जबाली ऋषि की कर्म स्थली रही है। इस क्षेत्र में जाल वृक्षों की प्रधानता पाई जाती है और जाल वृक्षों की प्रधानता के कारण ही दोस्तों इसका नाम है वो जालोर पड़ा था और जबाली ऋषि की कर्म स्थल के कारण इसका नाम जालोर पड़ा था, ठीक है। तो दोस्तों आप कुछ भी मान लेना, जबालीपुर है वो जालोर का प्राचीन नाम था, ठीक है। अब देखो पीलो भालो यानी कि पीलो भीलो, पीलो भालो या पीलो भीलो। तो दोस्तों राजस्थान के जालोर के भीनमाल क्षेत्र को दोस्तों चीनी यात्री हेनसान ने अपनी पुस्तक सी यूकी में कहा है। तो हेनसान हर्षवर्धन के काल में आए थे भारत, ठीक है, और हेनसान ने अपनी पुस्तक सी यू की, इनकी पुस्तक का नाम है सी यू की, इस पुस्तक में दोस्तों जालोर के जो भीनमाल क्षेत्र है उसको पीलो भीलो के नाम से कहा गया है, यानी कि पीलो भीलो की संज्ञा दी गई है। 25 नंबर का है मांड। तो दोस्तों जैसलमेर क्षेत्र को मांड कहा जाता था। इस क्षेत्र की मांड गायकी प्रसिद्ध थी। मांड है ये जैसलमेर क्षेत्र को कहा जाता था और इस क्षेत्र की मांड गायकी है वो प्रसिद्ध थी। वल, वल क्या है? तो दोस्तों जैसलमेर में मांड के चारों ओर के क्षेत्र को कहा जाता था वल, ठीक है, याद रखना इसको भी। मेवल, मेवल दोस्तों डूंगरपुर व बांसवाड़ा जिलों के समा सीमावर्ती क्षेत्र पर फैली पहाड़ियों को मेवल कहते थे। तो अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने आपको बताया था कि डूंगरपुर व बांसवाड़ा जिलों के सीमावर्ती क्षेत्र पर फैली पहाड़ियों को मेवल कहते हैं। उसके बाद में दोस्तों 28 नंबर का आता है अपना, इसमें मुकुंदवाड़ा की पहाड़ियाँ। तो दोस्तों मुकुंदवाड़ा की जो पहाड़ियाँ हैं वो कहाँ तक है, कहाँ से कहाँ तक है? तो ये पहाड़ियाँ हैं ये कोटा झालावाड़ से झालरा पाटन तक है, कोटा झालावाड़ से झालरा पाटन तक है। और इस पर अबली मीणी का महल बना हुआ है मुकुंदवाड़ा की पहाड़ी पर, ठीक है, और जिसे राजस्थान का दूसरा ताजमहल भी कहते हैं। यानी कि राजस्थान का दूसरा ताजमहल है वो किसे कहते हैं? तो अबली मीणी का महल को राजस्थान का दूसरा ताजमहल कहते हैं। तो दोस्तों ये हो गई जो राजस्थान के जो विभिन्न क्षेत्रों के जो नाम दिए गए थे वो हैं, ठीक है। इसमें मैंने आपको बता दिया लगभग उनतीस अट्ठाईस तो दोस्तों ये हैं और इसमें दो दो करके नाम और भी हैं। तो दोस्तों करीबन चालीस के आसपास हो गए होंगे, जिसमें जो क्षेत्र हैं राजस्थान की स्थलाकृतियों की वर्तमान स्थिति है ये। तो कल अपन राजस्थान की संभागीय व्यवस्था पढ़ेंगे। तो दोस्तों बने रहिए Aaradhya RAS Academy के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।